अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। आज हम आगाज़ करने लगे हैं सबक नंबर दो का, जिसका उन्वान है Dehat और Shehr। ये जो तस्वीर है ये एक गांव की तस्वीर है और गांव के अंदर जो घर होते हैं या जो इमारतें होती हैं, ठीक है ना, ये कच्ची बनी होती हैं, ठीक है ना, कच्ची मिट्टी से ये बनी होती हैं। और यहाँ पर यहाँ पे लोग जो हैं वो खेती बाड़ी करते हैं और यहाँ का जो माहौल है या जो फ़िज़ा है वो बिल्कुल साफ़ सुथरी होती है। लेकिन गांव के अंदर जो सहूलियात हैं वो बहुत ही कम होती हैं, जिस तरह हॉस्पिटल, अस्पताल बहुत कम हैं, उसके अलावा स्कूल और कॉलेजेस की तादाद बहुत कम है, ठीक है ना, बानिस्बत शहरों के। ये तस्वीर एक शहर की तस्वीर है, ठीक है। और यहाँ पर अगर आप देखें तो बड़ी बड़ी सड़कें होती हैं, सड़कों के ऊपर बेशुमार गाड़ियाँ होती हैं, ठीक। गाड़ियों के धुएं की वजह से यहाँ की फ़िज़ा जो है वो साफ़ सुथरी नहीं होती। इसके अलावा शहरों में अस्पताल, स्कूल, कॉलेजेस, यूनिवर्सिटीज़ और ऊंची ऊंची इमारतें बनी होती हैं। शहरों में बहुत ज़्यादा सहूलियात मौजूद होती हैं। पढ़ाई का आगाज़ करते हैं। पाकिस्तान की ज़्यादातर आबादी Dehat पर मुश्तमिल है, यानी पाकिस्तान के ज़्यादातर लोग जो हैं वो Dehat में रहते हैं। Dehat में घर आम तौर पर खुले और कच्चे होते हैं और यहाँ का माहौल साफ़ सुथरा होता है। जो Dehat होता है ना गांव में, तो गांव में आम तौर पर लोग जो हैं वो खुले और कच्चे मकान बनाते हैं, ठीक है। यहाँ पे ज़्यादातर खुले और कच्चे मकान होते हैं, लेकिन यहाँ का माहौल क्या होता है, साफ़ सुथरा होता है। सेहत और तालीम की सहूलियात कम होती हैं, ठीक है ना। गाँव में सेहत और तालीम की सहूलियात बहुत कम होती हैं। शहर में इमारतें ऊंची और पक्की होती हैं और यहाँ का माहौल कारखानों और ट्रैफिक के शोर-गुल की वजह से साफ़ नहीं होता। शहरों में सेहत और तालीम की बेहतरीन सहूलियात मौजूद होती हैं, ठीक है ना। तो गांव के अंदर जो है वो तालीम और सेहत की सहूलियात मौजूद नहीं होती, यानी सहूलियात बहुत कम होती हैं, लेकिन शहरों में सेहत और तालीम की बहुत ही अच्छी और बेहतरीन सहूलियात मौजूद होती हैं। देहाती और शहरी ज़िंदगी में फ़र्क, तो ये शहरी ज़िंदगी, देहाती ज़िंदगी, ठीक है ना। अब इसमें देखें तो शहरों के अंदर क्या है कि ऊंची ऊंची इमारतें होती हैं, ठीक है, लेकिन Dehat के अंदर यानी गांव में कच्चे घर होते हैं। अब शहर के लोग दफ्तर में काम करते हैं, ठीक है ना, जबकि Dehat के लोग क्या करते हैं, खेती बाड़ी करते हैं। शहरों में बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटीज़ होती हैं, Dehat के अंदर जो है वो यूनिवर्सिटीज़ नहीं होती, यहाँ पे स्कूल होते हैं, ठीक है।
इसके अलावा शहरों में ट्रैफिक का शोर-गुल बहुत ही ज़्यादा होता है, ठीक है ना। आप देख भी सकते हैं तस्वीर के अंदर कि कितनी ज़्यादा गाड़ियाँ हैं, ठीक है ना। अब इनका धुआं होगा बहुत ही ज़्यादा और इसके अलावा गाड़ियों का शोर बहुत ज़्यादा होता है। लेकिन जबकि Dehat के अंदर जो है वो ट्रैफिक बहुत कम होती है, जिसकी वजह से माहौल होता है वो बिल्कुल साफ़ सुथरा होता है, ठीक है। तो यहाँ पर ट्रैफिक क्या होती है, बहुत कम ट्रैफिक होती है Dehat में। सरगर्मी, बच्चे रहने के लिए अपनी पसंदीदा जगह शहर या Dehat के मुतालिक बताएं और इसकी दो वजूहात भी बताएं, ठीक है। शहर और Dehat के लोगों के मुश्तरका पेशे, मुश्तरका का मतलब होता है एक जैसे, ठीक है ना। जिस तरह शहर में डॉक्टर भी होते हैं, इसी तरह Dehat में डॉक्टर भी होते हैं। इस तरह शहर में दर्जी होते हैं तो Dehat में भी दर्जी होते हैं। शहर में हजाम होते हैं, इसी तरह Dehat में भी हजाम होते हैं, ठीक है ना। इस तरह तरखान शहर और Dehat दोनों में मौजूद होते हैं। मोटर मैकेनिक भी Dehat और शहर दोनों में मौजूद होते हैं और मोची भी Dehat और शहर दोनों में मौजूद होते हैं। ये मुश्तरका पेशे हैं जो Dehat और शहर दोनों में पाए जाते हैं। अब हम करते हैं इसकी मश्क। मश्क सवाल नंबर एक, मुंदरजा ज़ैल अशिया को उनके मुतल्लिका पेशों से मिलाएं। आप किसके पास जाएंगे? सबसे पहले है गोश्त लेने, ठीक है ना। तो गोश्त लेने आप किसके पास जाएंगे? डॉक्टर, कसाई, मोची, दर्जी। तो गोश्त लेने हम कसाई के पास जाएंगे, ठीक है। दूसरा, जूता मरम्मत करवाने, ठीक है ना। जूता मरम्मत करवाने के लिए आप किसके पास जाएंगे? जूता मरम्मत करवाने के लिए हम मोची के पास जाएंगे, ठीक है। कपड़े सिलवाने, तो कपड़े सिलवाने के लिए आप किसके पास जाएंगे? कपड़े सिलवाने के लिए हम दर्जी के पास जाएंगे। इलाज करवाने, तो इलाज करवाने के लिए हम किसके पास जाएंगे? इलाज करवाने के लिए हम डॉक्टर के पास जाएंगे। तो इसको हम डॉक्टर के साथ मिला लेंगे, ठीक है। इस तरह आप इन कॉलम को मिला लेंगे। सवाल नंबर दो है, शहरी और देहाती ज़िंदगी में फ़र्क बताएं और लाइन लगाकर मिलाएं। शहर और देहाती ज़िंदगी में फ़र्क क्या है? शहर का माहौल जो है वो साफ़ सुथरा नहीं होता, जबकि Dehat का माहौल क्या होता है, साफ़ सुथरा होता है, ठीक है ना। शहर में शोर-गुल बहुत ज़्यादा होता है और Dehat में शोर-गुल कम होता है। और शहर में ऊंची ऊंची इमारतें होती हैं, जबकि Dehat में कच्चे मकान और छोटे छोटे घर होते हैं, ठीक है। शहर में गाड़ियों का धुआं बहुत ज़्यादा होता है, लेकिन Dehat में गाड़ियों का धुआं बहुत ही कम होता है, ठीक है। तो अब हम इसको मिलाते हैं। खालिस हवा तो कहाँ पे होती है? ये Dehat में होती है। एयरपोर्ट, तो एयरपोर्ट कहाँ बने होते हैं? शहर में बने होते हैं, ठीक है। किसान, किसान कहाँ काम करते हैं? Dehat में वो काम करते हैं। गाड़ियों का धुआं कहाँ ज़्यादा होता है? शहरों में ज़्यादा होता है।
चश्मे और कुएँ कहाँ पाए जाते हैं? चश्मे और कुएँ Dehat में पाए जाते हैं, ठीक है ना। शोर गुल कहाँ ज़्यादा होता है? शहर में ज़्यादा होता है। छोटे और कच्चे मकान कहाँ होते हैं? Dehat में मौजूद होते हैं। और बड़ी सड़कें कहाँ मौजूद होती हैं? शहर में, ठीक है। इस तरह हम इनको मिला लेंगे। सवाल नंबर तीन, आप बड़े होकर कौन सा पेशा इख्तियार करना चाहेंगे और क्यों? तो इसका जवाब हम लिखेंगे, मैं बड़े होकर डॉक्टर का पेशा इख्तियार करूँगी ताकि मैं लोगों का इलाज कर सकूँ। आप बड़े होकर जो पेशा इख्तियार करना चाहते हैं आप उसके बारे में लिख सकते हैं और उसकी वजह भी बता सकते हैं। सवाल नंबर चार, कोई सी तीन सहूलियात लिखें जो आपको शहर में मयस्सर हैं और गांव में नहीं, ठीक है। तो इसका जवाब लिखते हैं, बड़ी सड़कें जो कि शहर में बनी होती हैं, सेहत और तालीम की बेहतरीन सहूलियात शहरों में मयस्सर होती हैं, बिजली और गैस की सहूलत, ठीक है ना, जो शहरों में मयस्सर होती हैं और गाँव में मयस्सर नहीं होती, ठीक है। सवाल नंबर पाँच, आप एक गांव में सबसे पहले कौन सी सहूलत मुहैया करना चाहेंगे और क्यों? तो मैं गांव में सबसे पहले तालीम की सहूलत मुहैया करूँगी ताकि हमारा मुल्क तरक्की की राह में गामज़न हो, ठीक है। तो मैं तो सबसे पहले गांव में तालीम की सहूलत मुहैया करूँगी, ठीक है ना, ताकि हमारा मुल्क जो है वो आगे बढ़े। इसके साथ हमारा ये सबक मुकम्मल हुआ। मुझे दें इजाज़त, अपना ख्याल रखें, दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।